नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नया वीडियो में। मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं pointsology. दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं types of credit cards के बारे में। दोस्तों ऐसा वीडियो आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगा, आप एक बार सर्च कर लेना, बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे जो आपको कहीं ना कहीं कुछ कुछ ना कुछ बताते होंगे, बट मैं जो आज आपको बताने वाला हूँ ये आपको कहीं नहीं मिलने वाला। तो दोस्तों SUBSCRIBE कर लीजिएगा आप इस चैनल को, लाइक कर दीजिएगा और ये वीडियो सारे जगह शेयर कर दीजिएगा ये वीडियो, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और बहुत यूनिक होने वाला है। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं types of credit cards के बारे में। तो दोस्तों आगे देखते हैं ये types of credit card कितने टाइप्स होते हैं, क्या-क्या category होते हैं और हर एक category के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट कार्ड्स होते हैं। वैसे तो मार्केट में बहुत सारे कार्ड्स अवेलेबल है, बट मैं दोस्तों यहाँ पे वही इंपॉर्टेंट कार्ड बताऊंगा जो आपको पॉइंट्स एंड माइल के सिस्टम में हेल्प करेगा ज़्यादा रिवार्ड्स अर्न करने में, ज़्यादा कैशबैक अर्न करने में और ज़्यादा माइल्स अर्न करने में, ताकि आप फ्री में फ्लाई कर पाए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, चलिए वीडियो में। तो different types of credit cards हम लोग देख लेते हैं। जैसे क्रेडिट कार्ड पहला जो category हो गया travel card, second category lifestyle cards, third category rewards card, fourth category cashback and shopping, fifth category corporate card, sixth category fuel cards. तो दोस्तों ये basically six types of important category है। इससे भी ज़्यादा category होता है, लेकिन मैं ये बस इन्हीं छः को सिलेक्ट किया हूँ आपको बताने के लिए। और मैं ये भी बताने वाला हूँ under every each and every category कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट क्रेडिट कार्ड है, वो भी कौन-कौन सा बैंक का। तो, तो दोस्तों बिना स्किप किए हुए आप ये वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हूँ कौन-कौन से क्रेडिट कार्ड आप ले सकते हो, कौन-कौन से नहीं ले सकते हो। और मैं बेसिकली यहाँ पे तो इंपॉर्टेंट क्रेडिट कार्ड का ही यहाँ पे डिस्कशन देने वाला हूँ, तो आप वो उनमें से कोई भी एक सिलेक्ट कर सकते हो as a starting credit career. और आप बहुत प्रीमियम क्रेडिट कार्ड अगर यूज़ कर रहे हो तो बहुत अच्छा है, तो आपके लिए ये भी वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला रहेगा ट्रैवल कार्ड्स। तो ट्रैवल कार्ड्स में जो हम लोग देख लेते हैं, पहला ऑप्शन आता है H D F C bank का। एच डी एफ सी के बैंक के अंदर डाइनर्स क्लब ब्लैक है, Diners Club miles and all Inter Miles co relate co branded card है। तो ये इंटर माइल्स जो को ब्रांडेड कार्ड है, इंटर माइल्स एक लॉयल्टी प्रोग्राम है दोस्तों। अगर आपको नहीं पता तो आप दोस्तों गूगल कर लेना, मैं इसके बारे में बाद में एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा क्या होता है इंटर माइल्स और क्या क्या इसके फीचर्स फैसिलिटीज़ होते हैं। तो ये इंटर माइल्स को ब्रांडेड कार्ड आपको आईसीआईसीआई में मिलता है, इंडसइंड में मिलता है और आपको एच डी एफ सी में मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डाइनर्स क्लब माइल ब्लैक, ये सब प्रीमियम है। तो अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हैं क्रेडिट कार्ड से तो आप कोई भी एक बेसिक सा ले सकते हो, उसके बाद आप स्लोली स्लोली अपग्रेड कर सकते हो। तो दोस्तों सिटी बैंक में दो कार्ड आती है, सिटी प्रीमियर माइल्स और सिटी प्रेस्टीज। एक्सिस में है Vistara credit card, bank miles and Magnus. Vistara credit card में अगेन थ्री वेरिएंट्स आते हैं एक्सिस बैंक के। सबसे पहला वाला जो लोअर वेरिएंट है प्लेटिनम, सेकंड है सिग्नेचर एंड थर्ड है इनफाइनाइट। और आईसीआईसीआई का British Airways card miles co branded card है। अगर ब्रिटिश एयरवेज तभी आप यूज़ करो अगर आप बाहर ज़्यादा ट्रैवल कर रहे हो या फिर ब्रिटिश एयरवेज से ट्रैवल कर रहे हो तो ही आपके लिए अच्छा होगा, वरना All inter miles co branded card बेहतर होगा। इनमें से कोई भी एक सिलेक्ट कर सकते हो। और एम एक्स पे आते हैं दोस्तों, एम एक्स प्लेटिनम और एम एक्स प्लेटिनम ट्रैवल, ये दो अलग अलग कार्ड है और एम एक्स के ये दोनों बहुत हाई एंड कार्ड है, आपको ये इजीली मिल नहीं पाता है, आपका क्रेडिट स्कोर 800 के ऊपर होना पड़ेगा इसके लिए। और एस बी आई का भी अगेन विस्तारा क्रेडिट कार्ड है और एयर इंडिया क्रेडिट कार्ड है, दोनों आपको माइल्स देती हैं। विस्तारा में दो टाइप की क्रेडिट कार्ड आते हैं, एक बेसिक वर्जन आता है और एक प्राइम वर्जन आता है। और एयर इंडिया में एक प्लेटिनम आता है, सिग्नेचर आता है, आप दोनों में से कोई एक ले सकते हो। और स्टैंडर्ड चार्टर्ड का दोस्तों देख लेते हैं, एमिरेट्स वर्ल्ड और यात्रा प्लेटिनम। एमिरेट्स वर्ल्ड उन्हीं लोगों के लिए है जो ज़्यादा एमिरेट्स से फ्लाई करते हैं। आप अगर ये कार्ड यूज़ करते हो तो आपको स्काईवर्ड पॉइंट मिलने वाला है। जो स्काईवर्ड पॉइंट होता है वो एमिरेट्स का एक लॉयल्टी प्रोग्राम का नाम है, आपको वो पॉइंट मिलेगा, आप वो रिडीम कर सकते हो अगर आप एमिरेट्स फ्लाई कर रहे हो, या फिर आप कोई भी बाहर देश में और भी इंटरनेशनल एयरलाइन फ्लाई कर रहे हो तो भी आप रिडीम कर सकते हो। तो इन द सीन देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे वर्ल्ड माइल सीसी है और, और इंटर, जैसे मैंने कहा था इंटर माइल्स को रिलेटेड कार्ड है, तो इसमें से आप कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने इतना सारा ऑप्शन दे दिया, H D F C, Citi bank, Axis, इनमें से कोई भी आप ले लो, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो दोस्तों सेकेंड पॉइंट हम लोग देख लेते हैं लाइफस्टाइल कार्ड्स। लाइफस्टाइल में एच डी एफ सी में अगेन आता है इन्फिनिया क्रेडिट कार्ड, जो बाई इनवाइट ओनली आता है। ये सबसे टॉप एंड प्रीमियम कार्ड है, आप रेगेलिया ले सकते हो, रेगेलिया भी बहुत अच्छा कार्ड है, ये इजीली से मिल जाता है, लेकिन फिर भी आपका एक क्रेडिट स्कोर अच्छा होना चाहिए, यानी कि 750 के ऊपर होना चाहिए। और डायनस क्लब ब्लैक अगेन भी बहुत अच्छा कार्ड है, ये भी आप ले सकते हो। And no doubt H D F C के जितने कार्ड होते हैं टॉप एंड वाले बहुत अच्छे अच्छे कार्ड है, आप कोई भी लो आपको रिवॉर्ड्स बहुत अच्छा मिलने वाला है। सिटी बैंक का सिटी प्रेस्टीज एकमात्र कार्ड है जो सबसे टॉप एंड कार्ड है, ये मिलना इतना आसान नहीं है, आप इसके लिए आपको बहुत हार्डवर्क करने पड़ती है। और एक्सिस बैंक आप देख सकते हो, buds credit card, my zone and platinum, ये बेसिक सा कार्ड है। आईसीआईसीआई में emerald and all gemstone card, emerald card एक टॉप एंड कार्ड है, बट आईसीआईसीआई का मैं पॉइंटिंग सिस्टम मुझे पसंद नहीं है, क्योंकि उन्होंने उनके पे बैक के साथ लिंकअप है, जो जिसका पॉइंटिंग सिस्टम बहुत आई मीन लो लो है, तो जिसके कारण माइल्स में अगर कन्वर्ट करते हो तो आप उसका उतना वैल्यू नहीं रहता, इसलिए मैं आईसीआईसीआई का यूज़ नहीं करता हूँ। लेकिन आप आईसीआईसीआई के जेम्स स्टोन कार्ड लो, जो को ब्रांडेड कार्ड्स है वो बहुत अच्छे कार्ड्स होते हैं, उसमें आप ले सकते हो, उसका वैल्यू बहुत ज़्यादा है क्योंकि वो डायरेक्टली आपको माइल्स देता है। तो अमेरिकन एक्सप्रेस में आते हैं दोस्तों, अमेरिकन एक्सप्रेस का जो प्लेटिनम है वो भी बहुत टॉप एंड कार्ड है, जैसे मैंने पहले ही बताया, वो ट्रैवल के लिए सर्व करता है एज वेल एज लाइफस्टाइल के लिए भी सर्व करता है। आप एस बी आई कार्ड भी देख सकते हो, इलाइट कार्ड है और प्राइम है, दोनों में से कोई एक ले लो, दोनों बहुत अच्छे कार्ड है। स्टैंडर्ड चार्टर्ड का अगेन वीज़ा इन्फाइनाइट, मैनहट्टन है, प्लेटिनम एलाइट, मैं कहूँगा मैनहट्टन ले सकते हो आप, ये मैंने इसका रिव्यू देखा है, बहुत अच्छा है। और इंडसइंड का again select and Iconia, based on your use आप दोनों में से कोई एक ले सकते हो। तो दोस्तों थर्ड देख लेते हैं हम लोग, यहाँ पे रिवॉर्ड्स कार्ड है। Rewards card generally rewards card भी ऑलमोस्ट सेम होते हैं, बट यहाँ पे कोई कोई अलग अलग देता है, जैसे H D F C Diners Club reward देता है और टाइटेनियम देता है और फ्रीडम कार्ड देता है। फ्रीडम बहुत बेसिक कार्ड है, आप इससे भी शुरू कर सकते हो। सिटी बैंक रिवॉर्ड्स डोमेस्टिक कार्ड देता है। एक्सिस में न्यू एंड प्रिविलेज, ये भी एक एंट्री लेवल कार्ड है। और आईसीआईसीआई बैंक का कोई स्पेशल कार्ड्स नहीं है। अमेरिकन एक्सप्रेस आप मेंबरशिप रिवॉर्ड कार्ड ले सकते हो या गोल्ड ले सकते हो। मेंबरशिप रिवॉर्ड कार्ड जो है बहुत फेमस कार्ड है, काफ़ी लोग यूज़ करते हैं और आप अगर एक बार अप्लाई करो तो ये अप्रूव हो जाता है। बट इसके लिए आपके पास एक पुराना क्रेडिट कार्ड होना चाहिए और आपके पास एक अच्छा क्रेडिट स्कोर होना चाहिए। तो दोस्तों एस बी आई देख लेते हैं, F B B style up card, ये उतना खास कार्ड नहीं लगता क्योंकि बिग बाज़ार में इसके डिस्काउंट्स मिलते हैं आपको टेन परसेंट, बट वेरी करता है। आपको अगर पसंद है तो आप ले सकते हो। स्टैंडर्ड चार्टर्ड का प्लेटिनम रिवार्ड्स बहुत अच्छा कार्ड है अगर आप करियर स्टार्ट कर रहे हो विथ स्टैंडर्ड चार्टर्ड, जैसे मेरे पास है, मैं ले चुका हूँ, बहुत अच्छा कार्ड है, आपको फ्यूचर में बहुत हेल्प करने वाला है। और स्टैंडर्ड चार्टर्ड ऑफर्स भी देते हैं जैसे बिग बास्केट एंड ऑल, और भी बहुत सारे ऑफर्स चलते रहते हैं। और इंडसइंड का कोई स्पेशल कार्ड नहीं है in the terms of reward cards. ऐसे तो रिवॉर्ड्स देते हैं बट बेसिकली रिवॉर्ड जो नाम है इन दैट टर्म्स इसका कोई स्पेशल कार्ड नहीं है। तो दोस्तों फोर्थ पॉइंट हम लोग देख लेते हैं, कैशबैक एंड शॉपिंग कार्ड्स। तो start with H D F C bank Millennia card है, मनी बैक है, इजी ई एम आई है, ये सब बेसिक कार्ड है, आप इनमें से कोई एक ले सकते हो। सिटी बैंक का first citizen and titanium first citizen है जो आप शॉपर स्टॉप में भी दोस्तों मिलता है। मैं फर्स्ट टाइम गया था तो मुझे यहीं वहीं पता चला था सिटीजन कार्ड के बारे में। आप भी ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम है, ऑनलाइन अप्लाई करो, आप स्टोर में भी जाके अप्लाई करो, दोनों में मिल जाएगा आपको। और एक्सिस बैंक का फ्लिपकार्ट कार्ड जो बहुत इंपॉर्टेंट एक कार्ड है क्योंकि इसमें आपको इंटरेस्ट फ्री ईएमआई देता है, सबसे इसका इंपॉर्टेंट फीचर है। और आईसीआईसीआई बैंक अमेजन कार्ड देता है, अमेजन पे ये भी इंटरेस्ट फ्री ईएमआई देता है, ये भी, ये दोनों आप रख सकते हो आपके पास, ये मस्ट कार्ड है, आप कोई भी चीज़ ईएमआई में ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बाकी कार्ड से आपको इंटरेस्ट चार्ज करता है at least fifteen to twenty percent. American Express का स्मार्ट ऑन सीसी और पेबैक सीसी ये बहुत बेसिक कार्ड है, बट मैं आपको बताऊंगा आप आ, वो मेंबरशिप रिवार्ड कार्ड लो, वो बहुत अच्छा कार्ड है, इससे एटलीस्ट इससे बेहतर है, तो आप वो ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। एस बी आई कार्ड आप देख सकते हो, सेंट्रल सीसी सेलेक्ट और सिंपली सेव, इन दोनों में से आप सिंपली सेव के साथ जा सकते हो। अगर सेंट्रल के साथ जाना है, अगर आप सेंट्रल में शॉपिंग करते हो तो सेंट्रल भी ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और Standard Chartered Digi smart card CC, ये डिजी स्मार्ट कार्ड एक ऐसा कार्ड है जो क्रेडिट कार्ड इंडस्ट्री में इसका एनुअल फीस सबसे लोएस्ट है, जैसे कि फोर्टी नाइन रुपीज़ है इसका एनुअल फीस फोर्टी नाइन रुपीज़। ये बहुत ऑफर देता है, जैसे कि टेन एक्स पॉइंट ओला के साथ, और या फिर आप कुछ ऑर्डर कर रहे हो उसके साथ ट्वेंटी फाइव एक्स कभी कभी मिलता है। बहुत अलग अलग इसकी पॉइंटिंग सिस्टम है। और इंडसइंड का पे बैक एंड नेक्स्ट, ये भी बहुत बेसिक सा कार्ड है, अगर आपको लेना है ले सकते हो, वरना H D F C, Citi, Axis और अमेरिकन एक्सप्रेस है, इससे फार बेटर है। तो दोस्तों फिफ्थ में हम लोग देख लेते हैं fuel card. Fuel card market में उतना ज़्यादा चलता नहीं है, लेकिन फिर भी जो लोग कार, प्राइवेट कार है जिनके पास बाइक है तो वो लोग यूज़ करते हैं, तो Indian Oil platinum card use करते हैं जो सिटी बैंक देता है। अब क्योंकि इसका रिवॉर्ड्स बहुत अच्छा है, एक रिवॉर्ड जो है वो इक्वल टू वन रुपी होता है अगर आपको इंडियन ऑयल पेट्रोल पंप पे जाके ऑयल्स लेते हो। एक्सिस बैंक का अगेन कोई स्पेशल कार्ड नहीं है। आईसीआईसीआई बैंक का H P C कोरल है, अमेरिकन एक्सप्रेस का भी अगेन स्पेशल कार्ड नहीं है, S B I B P C L card देता है, स्टैंडर्ड चार्टर्ड का कोई स्पेशल कार्ड नहीं है और इंडसइंड का कोई स्पेशल कार्ड नहीं है। तो दोस्तों यहाँ हम लोगों ने इस पांच category को देखा, ये बहुत अच्छे अच्छे category हैं और बहुत इंपॉर्टेंट category भी है। और मैंने एक और ऐड किया था जैसे कॉर्पोरेट, और कॉर्पोरेट मैं इसलिए यहाँ पे नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि वो कॉर्पोरेट बहुत कम लोग लेते हैं और उस उसमें जो रिवॉर्ड मिलता है उतनी रिवार्डिंग नहीं होती है और कॉर्पोरेट कार्ड्स में ऑफर्स भी नहीं चलता है। आप जनरली जो देखोगे अमेरिकन एक्सप्रेस जो ऑफर दे रहा है लेकिन वो कॉर्पोरेट कार्ड्स पे नहीं देते हैं। अब एच डी एफ सी का भी सेम केस है, तो कॉर्पोरेट कार्ड आप अवॉइड करो तो अच्छे है। आप ये जनरलाइज कार्ड लो, प्रीमियम कार्ड्स लो, बहुत अच्छा है। इनमें से अगर आपको कोई भी कार्ड के लिए और भी जानकारी चाहिए आप comment कीजिएगा, मैं ज़रूर आंसर करूंगा, या फिर आपको मेरा ईमेल आईडी मिल जाएगा, आप ईमेल करो, मैं ज़रूर हेल्प करने वाला हूँ। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो आप शेयर करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और लाइक करना मत भूलना, लाइक करो। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है, डाउट्स है, आप प्लीज़ comment करो और ये वीडियो उन लोगों के तक भी पहुंचाओ जो नया क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं या फिर जिनको क्रेडिट कार्ड के लिए बिल्कुल जानकारी नहीं है, उनको भी कुछ नॉलेज मिलते रहेगा। मैं भी और भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ के साथ और भी आने वाला हूँ, आप वो देखना, आपको भी इंटरेस्टिंग लगेगा, आपको भी नॉलेज गेन होगा। तो अगर आप नए आए हैं इस चैनल पर तो आप इस चैनल को प्लीज़ SUBSCRIBE कर लो, क्योंकि यहाँ पे और भी इंटरेस्टिंग कंटेंट आने वाले हैं related to luxury travel, related to aviation and related to credit cards. तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।